इस चैप्टर नाइन है क्लास एट का मैंने क्लास एट के जिसने इसके प्रिवेज चैप्टर थे वह वेने सब के वीडियो बनाया है बिल्कुल एक एक कुश्चन हरे कॉंसेट के साथ भी थियोरी ऐसे हैं अच्छास नाइन में शुरू कर रहा हूं इसके पहले इसके जरवान क्या बनाना है ठीक है तो पहले लिखा है है और अल्जैब्रिक एक्सप्रेशन वाट इसके इसके मैंने यह यहां पर लिखता हो कुछी जांपनगा से कर गए मैंने यहां पर लिखा है 4x प्लस 7 अब देख पा रहोंगे यह टर्म क्या है constant है यह variable है constant है means कहने को तो भी है कि algebraic expression होता है वो combination of two things है एक constant term का एक variable terms का constant क्या होता है जो लिखते हैं counting हो गए रहा है 1 2 3 4 5 8 9 10 101 यह सब जो constant है counting वाला है वो क्या है constant है y जो यहां पर x लिखा हो है न यह variables है ठीक है और जो यह लिखा हुए क्या है variables है जो यह लिखा हुए क्या है यह constant ठीक है न बारियाबल के जब और क्या होता है इसमें दो तरह की constant मेलब की constant अ वरियावल का mixer होता है यह भी algebraic expression है इसके अलावा और बहुत सारे हो सकता है यह नहीं की वह होगा ठीक है न तो सरी क्या है algebraic expressions है जो मैंने आपको बताया ठीक है अब अलजबरी आते है कुछ term के बारे बात करता हूं मैं देखिये term जिसमें यहां पर लिखा था 4x plus 7 लिखा हुआ था अब देख पार रहे है क्या है एक algebraic expression है यह algebraic expressions है इसमें दो term है एक term तो यह वाला एक term यह वाला है क्या है यह क्या है टर्म हो गया जैसे कि यहां पर तीन टर्म है एक दो तीन टर्म हो गया जो number लिखा होगा ना जो बीच में जो दिया हो और operation यह operation operation it is called plus minus है ना multiply division है क्या operations है क्या operation है तो इसके लिए यहां पर plus दिया हुआ है तो जो operation को separate करता है कि यह क्या है यह एक रहा फर्स टर्म में यह सेगंट में तो यह रहा term के बारे में ठीक है ना यह term रहता है एक है factor तो यह माल नहीं क्या है 4x है कि नहीं है तो 4x को अगर मैं निकाल हो तो क्या जाकते है 4 multiply means 4x किसका factor है 4 और x मिस प्रोड़क्ट फ्रोड़क्ट प्रोड़क्ट इस प्रोड़क्ट आप 4 and x ऐसे माल लिए टेर्म को इन लितने फैक्टर यह 7 लिखा हुआ है इसका factor हो गया means जो टर्म है ना उस टर्म का ही factor होता है ठीक है ना पहला था जिसको बहुत है आप लोग को फिर मैंने बता है तर्म के बार है तर्म के बार है अब आते कोफिसेंट के बार है कोफिसेंट क्या होता है कोफिसेंट में हमेशा क्या होगा हमेशा इसका जिकर होगा वैरियवल के साथ वाल जाते मालने की 4x हो गया अगर मैं पुछो कि यहां पर कोफिसेंट कितना एक्स का है तो 4 हो गया ठीक है ना अगर मैं पुछता यहां पर कि y का कोफिसेंट कितना ह है तो वो तब 4x का स्कोर अगर मैं पुछता कि x square का कोफिसेंट कितना है means अगर सिर्फ पुछा कि इसका कोफिसेंट क्या है तो फोर हो जाथा लेकिन किसी ने यहां लिखा मैं निगेटिव 5x square yz मैंने पुछा यहां पर कि जेट का कोफिसेंट क्या है क्या लिखो गए निगेटिव लिखो गए और जेट कि अलापा जितने हैं सारे यहां पर मैं लिख दूँगा ठीक है ना तो यह रहां term factor of coefficient के बारे में आपको बताया देखिया नेक्स्टीजे क्या है वो आपको मैं बताता हूँ ठीक है ना अब देखिए according to term according to term के according हर एक expression कुछ अलग अलग नाम होते हैं देखिए एक नाम है मैं आप नाम लिखता हूँ देखिए का एक बार monomial monomial binomial trinomial फिर होते हैं polynomial अब लेसे हैं binomials trinomials ऐसे मैं अब लिख सकते हैं को दिकते नहीं है यह क्या होता है इसके बारे मैं भी चैटरा काता हूँ जब देखिए अगर मान दिया यहां लिखा मैं लिखा 4x इसमें कितने टर्म है एक टर्म है कि नहीं है अगर एक टर्म होगा यह टर्म एक ही है न क्या एक टर्म है न तो इसको बोलते है monomial means ऐसा expression those expression in which only one term is given means अगर कैसा भी expression उसमें अगर एक टर्म होगा तो बोलते है गया monomial ऐसे ही अगर दो टर्म होगा जैसे मैं पिछे भी दिया था एक्जाम पर 4x प्लस का 7 का इसमें दो टर्म है एक टर्म ही रहा एक टर्म ही रहा एक टर्म ही रहा अगर प्लस को पेपर उसको क्या पढ़ना अब लोगों को देखिए मैं लिखाना तो 4x का स्क्वाइर है 3x का स्क्यूब है इसमें चोड़ा 4 टर्म है अगर में इस तीन से ज्यादा होता है इसको बोलते है polynomials या कहीं कहीं लिखा होता है ऐखर तीन चाल है ना तो चाल टर्म को क्या बोल सकते है ba भूरियम्य से लेकिन आपके बूक में अपके लिखा-हूँ आप plead-ध लिखा हूँआ है तो ईसको यह थिक्ति नहीं है एक टर्माले को MONOMiesel two Wahrseaterms को BIONitime तीनमाले को Tri ries 요 तीन से ज़ब लिखूँ को तीन से ज़ew होगा आपको मैंने यहां भी लिखा है आप देखिए लिख देखिए मैंने 4x नेगीटी पर 13x 13y है न ऐसा करके इसे में like term कौन सा है देखिए यहां भी x है और यहां भी x है तो यह दोनों के like term miss कहने का मतलब कि अगर variables same or constant कुछ भी उसे मतलब नहीं है लेकिन variables एकर same है x यहां भी है x यहां भी है तो यह दोनों आ जागा like term में ट्निम कीश वहए आजएगा like term मिया आ जाएगा जाता ठीक है लगी टेखिए तरम है पर को यें तरम यह यह लिखा होता थो यानैं पर 2- me तो यह फिर पर ता 13 ये सब्सक्राइब बदाए है इसका पढ़ना है इसका पढ़ना है इसका पढ़ना एडिशन पढ़ना है सब्ट्रेक्शन पढ़ना है मल्टिप्रिशन पढ़ना है डिवाइड भी पढ़ना है ठीक है ना तो यह चीजे पर जो मैंने मिले पता है इसके अकॉर्डिंग जो चैप्टर एक्सरसाइज है इसको बिल्क आपको दो कोशन मैं भी कराता हूं ठीक है ना उसको बिल्कुल आप देखिएगा दिया का जो कोशिन दिया हूँआ कोमा करकर के एक्सक्रेशन इसब्स एस साइट इस तरह के दिया हुआ है तो पहले कि अ प्वक्स स्थरोर फ़रगा करें है तो DON intuition को लिखना है तो पहले का इस तरह के लिखना अबTO term और coefficient लिखना, इस तरह के लिखना और फिर्फट मिरी के लिखना को. तो constant है वह इसमें किसका नाम नहीं लिखा हुआ कि किसका इसमागी लिखना एक और सिर्फ कॉफिसेंट लिखना होता है तो जितना इसमें constant terms हो लिख दीजिए यह पर फैले फाइज रिख़ लिख दिया इसमें लिख दिया इसमें कितनी आप 2 टीन टर्म है न ओएक एक का कुछ नहीं तो वन है ठीक है न ऐसे ही देखिए यहां पर देखिए यहां पर तीन ट्रम था लिख दिया मैंने एक था फूर एक मानस फूर एक जीट का सब्सक्राइब हो जाएगा ठीक है ना एक द्यान से बलो यह था तीन कोश्चन देखिए नेक्ट फॉर्थ में के लिखा तो यह होगा 3-0 प्लस क्यू इसमें तो फॉर्थ क्यों को जके आइक सबीयुड मुषया 3-2 त्रे का त्री का थ्री होता नियुकै ना यहां पर त्रम लिखा हुआ है, sin बिल्कुल नहीं बुलिएगा आप लोग, ठीक है ना, x by 2, 2 का है पर divide में है, x का उता हुआ हुआ है, x का 1 तो 1 by 2 होगा, एसे ही y 2 में था, by, by upon 2 है कि नहीं था, आप अब उपां में था, एक 0.6 हो गया निगेटिव का यहां पे 0.5 हो गया कोफेसेंट में से यह है कि वेरियबल को छोड़के सारे टरम्स को लिख देना आपको यह रहा फर्स्ट को संप पूरा अब देखते हैं सेकंड को संप को सेकंड में क्या है बार एकसोड में वहाइक टिए ऊटिल बार्म प्रसंदिया होला है बार रख में लिखना है खिस्मे गिसे में आता है बलती न कि आ इसको क्या बोलते है पॉइनोमर बोलते हैं लिए पॉइनोमर पॉर्थ में क्या है तीन टरम ट्राइनोमर नहीं लिखा हुआ है ठीक है यहां तो आप लोग को दिखें नाए हना चाहिए आप लोग तोई कितने टर्म है एक टर्म है दो टर्म से जो टूपी प्लस क्या है किया है ठीक है ना तो यह रहा को Скन फर्स्ट और सेकंड के वारे निद बता आप भी ठीक है मुल्कुल वीडियो को यह एंट टेक देखे हूंगा आप लोग समझ में आएग बीडियो को आप डूसरा के जीएगा चैनल को सब्सक्राइब भी कर नहीं कोई कर पाए है अब तक तो ठीक है ना